हाई दोस्तों, Realme के तरफ से Realme X7 Max स्मार्टफोन को भारत में इस साल मई में लाउंच किया जा सकता है लिख रिपोर्ट के मुताबिक Realme X7 स्मार्टफोन Realme GT Neo का रिब्रैंडेड वर्जन होगा जिसे चीन में पहले माँ में लाउंच किया जाएगा और Realme GT Neo स्मार्टफोन को Mediatic Dimensity 1200 SoC Processor के सौथ में लाउंच किया गया है फोन में एक ट्रिपल ड्रियर कैमेरा से टब भी दिया गया है इसके स्पेसिपिकेशन के लिए अगर हम बात करें तो Realme X7 स्मार्टफोन डिजाइन में Realme GT Neo की तरह ही होगा जिसे चीन में मार्च में लाउंच किया गया है फोन में 6.43 इंच का Super AMOLED HD Plus डिस्पले दिया होगा जिसका Regulation 1080p होगा जिसका Repressure Rate 120 Hz होगा प्रोसेशर की बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity का 1200 SoC का सपोर्ट दिया जाएगा Realme X7 Max डिजाइन Android E11 पर काम करेगा फोटोग्राफी के तोर पे फोन में ट्रिपल डियर कैमेरा से टप दिया गया है इसका Primary Camera 64 Megapixel का होगा जिसमें Sony का AMX 682 प्रोसेशर होगा इसके अलावा 8 Megapixel का Ultra Wide Camera 2 Megapixel का Micro Lens Camera का सपोर्ट दिया जाएगा वीडियो कॉलिंग के लिए Selfie के लिए 16 Megapixel का Front Camera दिया जाएगा और स्मार्टफोन एक मीट्रें स्मार्टफोन होगा पावर बैकप के लिए इसमें 5000 MHz की बैटरी दी जाएगी जिसमें Fast Charging का सपोर्ट भी मेलेगा और यहाने वाले समय में बारत में बहुत रिजल्ट लॉंच किया जाएगा लेकिन माई के बाद ही इसे लॉंच करने की संभावना है इसका लूक और डिजाइन आप वीडियो में देखी सकते हो कफी अच्छे डिजाइन में इसको लॉंच किया जाएगा तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें